Hello friends, welcome to my channel latest talks. तो दोस्तों आपके काफ़ी बड़ी खुशखबरी यहाँ पर रेल पे भर्ती बोर्ड की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पे लगभग एक लाख पदों पर यहाँ पे दोबारा से भर्ती आ गई है GROUP D LEVEL 1 पोस्ट पर। तो दोस्तों यहाँ पे कौन कौन इसका फॉर्म भर सकता है, क्वालिफिकेशन मांगेगी, एज लिमिट, सभी डिटेल्स यहाँ पे क्लियर होंगी दोस्तों आपकी। तो बने रहिएगा इस वीडियो मेरे साथ लास्ट तक, और प्लीज़ दोस्तों आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे बता दूँ, अगर आप एमपी परीक्षा ऐप से आपने अभी भी अपनी टेस्ट सीरीज परचेज नहीं की, RRB NTPC, RRB junior engineer, इसके अलावा MP SI, MP constable, Madhya Pradesh सामान्य ज्ञान, करंट अफेयर्स, तो दोस्तों आप काफ़ी पीछे चल रहे हैं उन लोगों से जो ऑलरेडी हम टेस्ट सीरीज परचेज कर चुके हैं। तो दोस्तों ऐसे में आपका काफ़ी ज़्यादा समय बचा हुआ है, तुरंत जाइए हमारे टेस्ट कूपन कोड अप्लाई कीजिए LATMGOV40 और पूरे 40% ऑफ से अपनी टेस्ट सीरीज परचेज करिए। और दोस्तों ज़्यादा जानकारी का DESCRIPTION चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों डायरेक्ट आपको ले चलता हूँ खबर पर। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता देता हूँ, क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट्स रहने वाली। उसका दोस्तों आपको एक ही चीज़ यहाँ पे क्लियर रहूँगा। तो दोस्तों आप इसका बिल्कुल भी एक भी पार्ट इस वीडियो को मिस, मिस ना करिएगा, क्योंकि दोस्तों हर एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। तो दोस्तों सबसे पहले दोस्तों नोटिफिकेशन पब्लिश होने की डेट थी तेईस दो दो हज़ार उन्नीस। अब दोस्तों यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वो आज से स्टार्ट हो जाएंगे आपके पाँच बजे से आज, यानी बारह तारीख से आप बारह अप्रैल तक, बारह मार्च से बारह अप्रैल तक इसके फॉर्म भर सकते हैं। तो दोस्तों आज इसकी लिंक ओपन हो गई पाँच बजे से, तो आज आज पाँच बजे से इसका फॉर्म भर सकते हैं। अब दोस्तों इसमें क्लोजिंग डेट क्या रहेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। बारह अप्रैल आपकी रात को ग्यारह बजकर फिफ्टी नाइन मिनट आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। इसके अलावा दोस्तों इसका आप पेमेंट कर सकते हैं online net banking, credit card, debit card, या फिर दोस्तों आप एसबीआई चालान या फिर पोस्ट ऑफिस चालान से भी इसका कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका फाइनल सबमिशन जो रहेगा एप्लीकेशन वो छब्बीस अप्रैल रहेगा। इसका दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट रहने वाला है, वो दोस्तों आपका सितंबर अक्टूबर में कंडक्ट होगा RRB GROUP D LEVEL 1 पोस्ट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बता देता हूँ, इसके बाद वैकेंसीज के बारे में अगर बता दूँ तो लगभग दोस्तों यहाँ पे एक लाख तीन हज़ार सात सौ सत्तर यहाँ पे वैकेंसीज हैं टोटल। अब दोस्तों इसमें यहाँ पे सोलह जोनों में डिवाइड कर दिया गया है, सभी जगह यहाँ पे अलग अलग वैकेंसीज हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं दोस्तों। जैसे आप अगर आपको सेंट्रल रेलवे का बता दूं, यहाँ पे जनरल की तीन हज़ार पाँच सौ संतानवे पोस्ट हैं, एससी की तेरह सौ अंठानवे, सात सौ उनसठ, एसटी की ओबीसी की दो हज़ार छः सौ छप्पन पोस्ट हैं, ईडब्ल्यूएस कोटा अगर मिला लें तो नौ हज़ार पैंतीस, नौ सौ पैंतीस पोस्ट ईडब्ल्यूएस कोटे की हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पे नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस आपकी वैकेंसीज हैं। इसके अलावा दोस्तों एक्स सर्विसमैन और बाकी अलग कैटेगरीज में भी यहाँ पे पोस्ट दी गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल अगर आपको बता दूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक लाख तीन हज़ार सात सौ सत्तर के करीब आपकी टोटल यहाँ पे पोस्ट हो गई हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं पोस्ट के बारे में आपको डिस्ट्रीब्यूशन बता चुका हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं अपना अपना जोन के हिसाब से दोस्तों आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, यहाँ पे सभी जोन दिए हुए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे जो नेक्स्ट आपके लिए मेन थिंग रहेगी वो रहेगा रिजर्वेशन दोस्तों आपको S C S T O B C सबको अलग अलग यहाँ पे जो रूल्स होते हैं उसके हिसाब से यहाँ पे दे दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो तीन पोस्ट के लिए यहाँ पे assistant pointsman, assistant bridge track maintainer grade fourth, ये सभी यहाँ पे दोस्तों पोस्ट हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको एज लिमिट आपको बता देता हूँ, एज लिमिट क्या रखी गई है। और दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बता दूँ यहाँ पे सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। और दोस्तों इसमें यहाँ पे शर्त ये रखी गई है कि आपको यहाँ इस बार पहले नहीं बताया गया है कि सीबीटी एक होगा या दो होगा। दोस्तों यहाँ पे आरआरबी के पास रिजर्व है राइट कि वो एक भी ले सकता है, दो भी ले सकते हैं, इससे ज़्यादा भी ले सकता है, यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया है। पर दोस्तों मोस्ट प्रोबेबली आपका एक ही सीबीटी यहाँ पे कंडक्ट होगा। इसके बाद दोस्तों सीबीटी क्लियर करने के बाद आपका यहाँ पे पीईटी एग्जाम होगा, जो कि दोस्तों फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा। उसके बाद दोस्तों आपका मेडिकल होगा। तो दोस्तों ये आपकी चार प्रोसेस यहाँ पे रहेंगी। रिटर्न होगा जो कि सीबीटी के रूप में होगा, फिर फिजिकल टेस्ट होगा, फिर आपका दोस्तों होगा यहाँ पे मेडिकल, और दोस्तों फिर आएगी मेरिट यहाँ पर। अब मैं आपको बता देता हूँ जो नेक्स्ट आपके लिए एज लिमिट के लिए क्राइटेरिया जो रखा गया है, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे एज लिमिट के लिए क्या क्राइटेरिया रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो आप सिटीजन ऑफ इंडिया या फिर subject of Nepal, subject of Bhutan, और दोस्तों यहाँ पे तिब्बतियन रिफ्यूजी होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूँ एज लिमिट 18 से 33 वर्ष रखी गई है। अब दोस्तों इसमें लोअर और अपर एज लिमिट जो रहेगी वो आपको यहाँ पे बता देता हूँ। और दोस्तों यहाँ पे रिजर्वेशन जो ओबीसी को मिलता है वो 3 साल का, एस सी एस टी को 5 साल का, और बाकी दोस्तों एक्स सर्विसमैन और सभी पी डब्ल्यू डी जो जो रिजर्वेशन मिलते हैं वो उस हिसाब से यहाँ पे मैंशन कर दिए गए हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ अपर एज लिमिट और लोअर एज लिमिट क्या रहने वाली है। तो दोस्तों जनरल के लिए दो सात उन्नीस सौ छियासी यहाँ पे अपर एज लिमिट रहेगी। उसके बाद ओबीसी के लिए बता दूँ दो सात उन्नीस सौ तिरासी रहेगी। एस सी एस टी के लिए दो सात उन्नीस सौ इक्यासी यहाँ पे अपर एज लिमिट रहेगी। और लोअर एज लिमिट की बात कर दूँ तो दोस्तों एक सात दो हज़ार एक ये आपके लिए सभी कम्युनिटीज़ के लिए यहाँ पे एक दो एक सात दो हज़ार एक आपकी एज लिमिट रही है। अब दोस्तों एजुकेशन क्वालिफिकेशन अगर मैं बता दूं तो आपको टेंथ पास मिनिमम होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आईटीआई के लिए जो पोस्ट है उसके लिए आईटीआई आपका होना चाहिए एनसीवीटी या एससीवीटी से। और दोस्तों अगर आपने अप्रेंटिसशिप भी की है रेलवे से तो उसके लिए आपको अलग बेनिफिट में यहाँ पे मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको हम बता देता हूँ मोड ऑफ फीस आपको बता ही चुका हूँ कौन कौन सी फीस है। आप टेंथ पास हुए और दोस्तों टेंथ इसमें क्वालिफिकेशन मांगी गई मिनिमम। इसके अलावा दोस्तों जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपके दोस्तों यहाँ पे पाँच सौ रुपये रखी गई है जनरल कैटेगरीज के लिए। और दोस्तों यहाँ पे अदर बैकवर्ड कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे पाँच सौ रुपये रखी गई, जो इसमें दोस्तों चार सौ रुपये आपको वापस कर दिए जाएंगे एग्जाम कंडक्ट होने के बाद। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो बाकी कैटेगरी है सबके लिए यहाँ पे ढाई सौ रुपये फीस है और ढाई सौ के ढाई सौ आपको वापस कर दिए जाएंगे दोस्तों एग्जाम कंडक्ट होने के बाद। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पे ई डब्ल्यू एस जो कोटा रहेगा उसके लिए भी यहाँ पे रिजर्वेशन अलग से मेंशन किया गया है। दोस्तों रिजर्वेशन ई डब्ल्यू एस कोटे को मिलेगा। जो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको चार पॉइंट्स बता देता हूँ किन किन लोगों को यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कोटा मिलने वाला है। जिनका दोस्तों पाँच एकड़ से कम रेशन एग्रीकल्चर है, इसका दोस्तों रेसिडेंशियल फ्लैट एक हज़ार स्क्वायर फीट और उससे अबव नहीं होना चाहिए। रेसिडेंशियल फ्लैट जो दोस्तों सौ स्क्वायर यार्ड एवं अबव इन नोटिस।
जो म्यूनसिपालिटीज़ है उसके हिसाब से दोस्तों यहाँ पे नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों एक पॉइंट और यहाँ पर अगर रेसिडेंशियल प्लॉट ऑफ 200 square yard and above in areas other than notified municipalities. तो दोस्तों अगर ये चार आप फॉलो कर रहे हैं और आपकी 8 लाख से कम फैमिली इनकम है तो आप ई डब्ल्यू एस कोटे के अंदर आएंगे और दोस्तों आपको 10% यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे ऑलमोस्ट सभी चीज़ें यहाँ पे कवर कर चुका हूँ। इसके अलावा दोस्तों आपको जिस किसी भी तरह का डाउट क्वेरी सेशन हो तो कमेंट में आप बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी लाइक करिए दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। इसके अलावा दोस्तों किसी भी तरह का डाउट क्वेरी सेशन होता है तो कमेंट बॉक्स आप बता सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करिएगा।